कि बिस्मिल्ला रख्मान रहीम असलाम उल्यकूम डेयर सीय स्टूडेंट्स आज हम अपना पी आर्सी थ्री मतलब प्रिंस्पल्स ऑफ एकनामिस का जो हमारा रिवीजन क्लासिस का बैच है उसको आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज हमने सबसे पहले यह देखना है अपन का आज कि आइग्सक्रा एकनामिस का पेपर हो आपका एमस कूज बार आटैस्स के मताबए किसी कोजिशन को आटी यह आपका इम्सिक्त दोो हुजाए कि रूपर रिटन पेपर होते हैं, उसके बाद क्या होना है? उसके बाद हमने यह देखना है कि सब्जेक्ट में है क्या चीज़? तो इसका नाम क्या है Principles of Economics, मतलग क्या है कि इकनामिक्स के असूर या कवानिय है तो उसमें जब हम देखते हैं कि एकनामिक्स में हम ओवराल तीन चीज़ों को डिसकस करते हैं और चार लोगों को डिसकस करते हैं सबसे पहरा मैं यहीं बताता हूं क्या चीज़ें तीन चीज़ें और चार लोग वो तीन चीज़ें कोन कोन से हैं एक होती हैं गुट्स एक होती हैं सर्वसेज और इसके लावर एक होता है मनी और चार लोग कौन कौन से हैं चार लोगों में एक है अकेला बंदा जिसे हम कहते हैं इंडिवीज्वर्ट या उसके घर के अफराद के साथ अगर हम उसको काउंट करें तो हम कहते हैं इंडिवीज्वर्ट उसके बाद क्या है फर्म उसके बाद क्या है गौर्वर्मेंट और फिर उसके बाद है फारण ट्रेडर तेकनामे से हमने कहा है कि तीन चीज़ें होगी और चार लोग होगे तीन चीज़ें कौन कौन सी एक गुड्स एक सर्विसेज और एक बनी इनको मैं एक्स्प्रेइन अभी करता हूं इसके बाद लोग कौन से हैं एक है इंडिवीजल या हाउसवोर्ड उसके बाद फार्म फिर गॉवर्मेंट और फिर फारण ट्रेडर तो मैं जो सबसे पहले हम ने रेखनी है कि वह कौन सी तीन चीज़ें हैं जिनको हम प्रामेस में डिसक्स करते हैं तो इसके एक डाक्टर है और एक ठीक है अब ये पेशेंट डाक्टर के पास किया है अपने इलाज कराने अब ये क्या जब डाक्टर के पास जाता है तो डाक्टर पहले क्या करता है इसका चैक अप करता है फिर चैक अप करने के बाद जो सूटेबल मेडिसन होती है वो इसको दे देता है मतलब टैबलेट् जब यह जाने लगता है तो यह डाक्टर को इसकी फीज देता है तो इन में एक क्या है चेक अप एक टैबलेट और एक फीज तीन चीज़ें शामल है अगर चेक अप को हम देखा जाए तो हम चेक अप को टाच नहीं कर सकते हैं इसके कोई फीजिकल एक्जिस्टेंस नहीं होती है यह एक डाक्टर की तरह से क्या है सर्विस है इसके पार टैबलेट्स हैं टैबलेट्स के हैं इनका हम फीजिकल टाच कर सकते हैं कि एक स्टेंस होती है तो हम कहते हैं ये क्या है गूट्स हैं फिर जब वो जाने लगता है डॉक्टर को उसकी देता है तो फीस कि शकल में देता है पैसों की शकल में मतलब बनी तो इस तरह से ये तीन जीसे पूरी होगी सर्फिस गूट्स और बनी फिर हमने कहें कि चार में गली महले में जो भी कोई दुकान होती है वहां जाकर कोई चीज खरीदता है चीजों को बाय करता है जब वो खरीदता है तो उधर से भी कोई बेचने वाला होता है मतलब वो जो चीजों को सेल करता है तो एक बाय करता है क्यों ताकि उस चीज को यूज का सके कंस्यूम कर सके इसलिए हम इसे कहते हैं कंश्यूमर और दूसरा क्या करता है चीज़ों को सेल करता है, ताकर वहां से पैसा कमा सके रेविन्यू कमा सके जिसे एक नावन कैते हैं ठीक है और असर मकसद क्या होता है कि पैसा आएगा तो उसमें खर्चे निकाल कर फिर प्रॉफिट कमाएगा इसके बाद है गौर्मेंट गौर्मेंट क्या करती है यह अपने शेहरीयों को मुख्लिक सहुलिया प्रोवाइड करती है फिसालिटीज वगेरा और इसके बाद क्या है फौरण ट्रेडर फौरण का मतलब होता है बिरूने मुल्क ट्रेडर मतलब पिजारत करने वाले कारोबार करने वाले तो जो अपने मुल्क और दुनिया के वाकि मुल्कों के जिर्मियान ट्रेड यानि कि बिजनस या कारोबार करते हम कहते हैं यह फौ कुछ ऐसे होते हैं जो बाहर के मुलक्स चीज़ लेकर आता हैं फिर पाकिस्तान में बेजते हैं और पैसा कमाते हैं तो इनको हम कहते हैं इंपोर्टर्स तो यह पारंट एटर की मद्धीज क्लासिफिकेशन तो इसमें अगर देखा जाए कि हमने ओवरल क्या किया है कि हमने य उनको हमने देखा है क्यानrice में चार किसum के लोग यार क्रेक्टर्स होते हैं कौन-कौन से एक होता है इंडिवीज intenal ऑफियलाथ बंदा या अगर उसके अपने कहर के अफ्राद के साथ हम कौट करे हैं तो हम कहते हैं यह सारे आप हाउस हम बेन ऊसरा क्या है फार्म तीसरा क्या है government और सथा क्या है foreign trader तो पहला क्या करता है चीज व्वववभ इंटर्नेशनल ट्रेड करते है। फ़ौरान यनके बृुषय मॉल्क把 की मॉलक के साथ। इस तरहा चाहिए और पाकिस्तान में लेखरा प। पैसा कमाते हैं। इस फट्पोर्टर्स मे तरह दिए और इस पाकिस्तान में पाकिस्तान को हमसित पाकिस्थों तो यह ज़रूरी थी इकनॉमेस को स्टुडी करने से पहले कि हमें पता होना चाहिए इसमें हम कौन कौन सी चीज़ों को और कितने लोग हूं या क्रेक्टर्स को डिसक्स करेंगे आगे जो वन है इसमें ओवराल पूरी इकनॉमेस का इंटॉरक्शन दिया गईए अगर हम हर इसटर करते हैं आब हम प्रापर तो इसका स्टार्ट करते हैं जो हमरे स्लेबसमें चीज़ हो तो पहले हम इकनॉमेस को देखते हैं इकनोमिक्स की डेफिनेशन क्या हुई मदर आफ सोशल साइंसे लोगों को जब हम डिसकस करते हैं न तो हम कहते हैं यह क्या है सोशल जैसे सोशल मीडिया वहाँ पर मुख्लिफ लोग हैं तो इस तरह से जब लोगों को सड़ी किया जाए कि उनका अपस में जुसर के साथ क्या लेंद दैन है तो हम कहते हैं यह सोशल साइंस है और मतलब यह कि कोई भी नॉलेज जिसमें हम लोगों को डिक्स करें उनमें सबसे जो आला है जिसमें सबसे ज्यादा इंसानों को डिक्स किया जाता है वो क्या होई एकनोमिक्स इसलिए इसके पास इसके रिलेटेड मुख्लिफ लोगों इन अपनी क्योरीज दी हैं पहला था है एडम समित दूसरा अल्फरिड मार्शल और तीसरा लियूनल रोपिंस यह त क्योंकि हर बंदा एक चीस के बारे में सुनता है तो वो अपनी राया देता है उसके बाद को और देता है और इस तरह से अब पहला है एडम समित इससे क्या कहते हैं फादर आफ इकनोमिक्स के उपर एक बुक लिखी जिसका नाम था एन इंक्वारी इंटू नेचर एंड का इसके बाद इसका आइडिया क्या थे स्थायन साइव मतलब ये ने अपनी जिन्दी में करते हैं पैसं को डिषक करते हैं उससे इकनोम जेंगे मतलब इसने ओ delivering अगर आपको याद हो मैंने आपको बताया है कि एक होता है कि एक होता है कि इन्डिविजन या हाउसोल्ड दुकान से चीज जाकर खरीचता है फिर दुसरी होता है फ़र्म जो चीज को बेचती है इसमें आप देखा हैं तो इसमें पहला क्या है ecosystem of wealth पैसे कौन बना रहा है वो जो चीज बेच रहा है अब एक बंदा ज़िए जाब दुकान से चीज करीदने चाता है तो चीज लेता है और पैसे देता है मतलब क्या कि जो जो चीज बेचने वाला है उसने पैसे यहां पर बना लिए प्रोड्यूस कर लिए तो यह क्या हुआ अब वो जो चीज बेच रहा है दुकानदार अब वो यह निक अकेला बंदा बैठा है और चीज बेच रहा है उसके अंदर उसके मुक्तिफ एक्सपेंसेज भी हैं वोसर कोई बड़ी फैक्ट्री है वहां पर उसने मुक्तिफ लोगों को काम पे लगाया हुआ है तो जो चीजे बेच कर वो पैसा कमा रहा है उन पैसों में से फिर वो अपने जो मुलाजमीन है या दुकान का किराया है उसको भी उन खर्चों में से निकालता है वो खर्चे पूर लोगों में जो उसकी लेबर थे काम करने वाले मुलाजमी या दुकान का किराया वगएरा उसके बाद अब पहले तो काम प्रोड़क्शन और डिस्टिबूशन देखा जाए तो यह सेलर की तरफ से हो रहे हैं जो चीज़ को बेच रहा है यानि फर्म जो दूसा बंदा था इकनोमिक्स में इसके बाद के कंजम्शन और एकर क्शेंज आफ वाल्फ को इसकी तो चीज़ों को इसंब करना तो हम देख सकते हैं यहां पर जो चीज खरीदने वाला था पायर जैने इंडिवीचल या हाउसोर्ड उसने चीज खरीदी और पैसे दिये तो हमने क्या का कि इसने वैल्ट को पैसों को कंजूम किया है जूस किया है खर्च किया है उसने जीज बी और पैसे दिये उसके मुतवादल में पैसा पहले कोई बनाता है फिर उसे तक्सिम करता है इसी तरह से कोई पैसे को कंजूम करता है या एक्स्चेंग करता उसके बाद ये उसके डिटेल आगे उसने बताई है प्रोडक्शन आफ वेल्थ क्या मतलब थू प्रोडक्शन आफ गूर्स और सर्विसेश वाइ कमबाइनिंग फोर फेक्टर्स आफ प्रोडक्शन अब ये और चीज आगई है मैंने आपको प्रोडक्शन बताई हुए ये उसके आगे डिटेल दे रहा है कि प्रोडक्शन आफ वेल्थ कैसे करते हैं थू प्रोडक्शन आफ गूर्स और सर्विसेश मैंने कहा है कि उसने जो चीज बेची है पैसा कमाया है जो बेची पैसा कमाया है जो बेची है उसने तो किस तरह बनाई भाइख जिसका नाम है कि उसने किसी मोटिवेशन सपीकर की सपोस्ट समझ लें सपीच सुन ली है कि इंसान को अपना कारुबार करना चाहिए उसके बाद उसने अपने दोस्ते काया कि यार मैं उपना कारूबार करना चाहता हूं उसके दोस्ते कारूबार ऐसे बैठे बैठे नहीं इसक्त हो जाता उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्स्पेंसिश बगईरा करने पड़ते हैं और हिम्त और जजबा भी होना चाहिए कियुकि कारोबार करते वक्त हमें प्राफिट भी हो सकता है और इसके साथ लॉस कबी हत्षा होता है वो कहता है कहँ बताओ कारोबार करने के लिए ञा इस कारोबार के लिए तो मैंने ये करना है इसके लिए बताओ कि मुझे किन चीजों की जुरुत पड़ेगी वो कहता है कि ठीक है सबसे पहले जाहिर सी बात है तुम कोई ना कोई दुकान लोगे वो कहता है बिल्कुल फिर उसके बार वो कहता है कि फोटो कापियर प्रेंट निकालने के लिए या तो फूद बैठोगे या किसी बंदे को रखोगे वो कहता है बिल्कुल ये भी है जिसके बार वो कहता है कि फोटो कापियर प्रेंट कैसे निकालोगे जो हैं जाहिर सी बात है किसी नेятсяी बाहरी से मतलब किया होँआ कि तुम्हें अश दुकान में एक दुकान पहले लेनी है उसके बाद एक बंदर रखना है इस न हम ette न कर दो तो करो जे नहों कि एक महीने लॉस हो और को कि ये कारोबार को अच्छी चीज नहीं है अगर तो तुम स्टार्ट में को बेर कर सको लॉस है तब तो करो कारोपा तो कहता है कि मेरे अंदर हिमत जब्बा है मैं ये रिस्क लेने के लिए रैडि हूँ था है मुझे प्राफिट और या लास हो वो कुछ ज्यादे ज़बाती था तो वो कहता है कि ठीक है मितलब यह कि आप तुम चारों चीजें परवाइड करने के लिए रैडि हो तो तुम्ह अगर कोई चीज अपना प्रड़क्ट बनाना है बेचने के लिए तो तुम्हें चार कंपोनेंट्स चार चीजों की जुरूत पड़ेगी जिसे हम कहते हैं सेक्टर्जा प्रोडक्शन करने के लिए कौन सी चीज़ जरूरी हैं वो कहता है कि सबसे पहले क्या वरोगे तो को कोई भी मशीनरी पॉट कापिर प्रींटिंग इसके बाल एंटर्पीनियोर्षे मतलब क्या हुआ कि रिस्क लेने के लिए भी रैडियो तो हमने कहा था कि बनादा चीज लेने किया तो किसी ने चीज बेची है उसने पैसे लिए है तो पैसे मतलब लिए है तो पैसे इसके बात कि हम ने कहा है कि जो बना कर आके बेज़ता है पैसा कमाता है फिर वो अपने मुलाजमी वगएरा में तक्सीम करता है क्योंकि उससे तरह बेचा फैसे आए तो वो भी इन तो प Mix है को बदला दिया यार मैंने तुम को इसंमाल किया है तो उसके बदले में जीलो पैसे जब पैसे कमने तो उसने कुछ दुकान का किराया दिया भिर जबरकर था उसकी सेलरी ती तो शुरू में जो मशीन्री रखी थी ऑप झालता है वहां से चिसक्ताफराकर देंगा उसने जो हिम्मत करके कारोबार किया, उसनों मकसद था कि मैं कारोबार से मुनाफ़ा कमाऊं, प्राफिट, जो एंटर्पिनियोर्शिप का रिवार्ड क्या होता है, प्राफिट, उसके बाद हमने देखा है, कंजंशन आफ वेल्थ क्या है, तू बायर था, उसने पैसे को कैस पैसे खार्ची या कंस्यूम किया है, गुर्ज या सर्फिस को पाय करके, पर्चेस करके, और एक्स्चेंज भी जही था कि उसने चीसें खरीदी और पैसे दिये, उसके बाद जो दूसरा एकॉनमिस्ट था, ईल्फरिड मार्शल, उसने क्या किया, उसने फिर भुक लिकी, उसने इसका नाम, principal's of economics, जो इसके हम वारी BACC का नाम भी ही है, उसने idea क्या दिया, उसने क्या कि economics is science of wealth, ठीक है, economics क्या है, science of, sorry, welfare, एकटम समेच रहता है, उसने क्या कहा है, science of welfare, जो एल्फरिड मार्शल, इसने क्या क्या होता है, भलाई, अब अगर देखा जा तो, एकएक प्यूरोस के नहीर जिस्से की डैले को ईकनामी्स यह का कर मुहिए कान्स क्ञेब्र करने के लिए इसे करने केया है फुरिया की जाय not हिसी नीज एकनामी checks उन्हें झाझे वी जुझ सब्सक्राइब पूरी हो जाएं तो हम ऑम एक भामस करेंगे. अब एडम समित का कसूर क्या था? उसने बात ज्रूरियाद की नहीं की. उसने ड्रेक्ट पैसे की बात कर दी. मकसद उसका भी शायद यहीं था कि पैसे होंगे तो आगे हम ज्रूरुरियाद पूरी करेंगे. लाकिन उसने गलती से जो statement दियोस में उसने लाज से well use कर लिया इसके बाद लोगों ने समझा ये तो बैसे की बात कर रही शायद ये कोई लाल जी इंसान है तो Elfrey Marshall ने इस दफ़ा सोच समझ कर statement दी उसने कहाए कि मैं direct जरूरियात की बात करूँगा मतलब welfare की इसने कहाए कि इंसान अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए जो कुछ करता है dealing हम उसे economics कहते है इसकी definition क्या थी economics की study of human action इंसान का कोई भी अमल which is connected जो जुड़ा हुआ हो with getting and using material needs of humans मतलब क्या हुआ इसने दो पॉइंट है एक इसने कहा कि इंसान अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए जो कुछ करता है जो भी अमल करता है उसकी study के लिए और जरूरियात कैसी यहां पर गौर करने की बात है material goods in material नहीं material का मतलब जी कोई शेप या शक्कल हो अगर देखा जाये जो हमने स्टार्ट में देखा था हमने कहा था कि इसमें तीन चीज़े होंगी लेकिन यहां पर पकड़ा गया है इसने जब कहा है material goods तो यहां पर रोगों ने कहा कि इसने material goods यानी services की बात नहीं की तो इसने क्या का इसने कहा कि इनसान अपनी माधी जरूरियात पूरा करने के लिए जो कुछ करता है उसकी study को उसके अमल को हम कहते है इसके बात क्या थे लिएनल रोबेंस यह थार्ड इकॉनमिस इसने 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 क्या क्या डेपिनेशन दी इसने कहा कि इनसान के रवईये को जब हम study करते हैं तो हम क्या कहते हैं यह एकनॉमिक्स है human behavior अब आपके दोस्के साथ आपके parents के साथ आपके relatives के साथ एक behavior होता है जिसमें समझ जाते है इंसान का image होता है कोई समझे जाते हैं कि यह नरम दिल इनसान है कोई साथ दिल लेकिं आपको याद रहे कि हम इकनामिश बढ़ रहें जहां पर हम कोई और निका, जिसमें को यहां बाद यहां हम इकनामिश सटडी कर रहे हैं जहां पर हम इनसान का behaviour वह वह वहले डिसक्स टनी करेंगे जिसंक्के एकि कि दोस्तों रिष्टेदारों के साथ आपका कैसे बीज़े रहे जाहां पर वो किस behavior की बात करता है वो कहता है study of human behavior as a relationship between limited resources, having alternative uses and unlimited parts, मतलब क्या हुआ, वो कहता है कि suppose एक बंदा है जिसकी जे में 100 पे थे, उसने सोचा है कि मैं 100 पे में से 1 kg लूँगा, जब वो लेने गया तो उसे वहां पर लेज का एक package नजर आया तो उसने सोचा कि मैं ये भी ले लेता हूँ, जब उसने पता किया कि टोटल बिल कितना बनता है, तो उसे पता चला कि अगर वो लेज और चीनी दोनों लेता है, तो उसका बिल बनेगा 120, उसने एक किलो चीनी ले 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 थी, लाकिन उसे लेज पसंद है, तो उसने क्या किया, उसका भी पता किया, अब उसकी जे में 100 रुपे थे, अब 100 रुपे में दोनों चीज़े वो नहीं खरी सकता है, अब इस टम क्या करेगा, या तो वो अपने 100 रुपे को इस तरह से जूज करेगा कि अपनी दोनों खायशें पूर हो जाए और साथ वो ले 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 ताके उसको भी जाय कर सके तो इस ताइम उसने जो अपना behavior show की है ना अपना decision जो उसने लिया है उसके इस लंखे की decision making को हम कहते है economics लिनल डॉबिस के मताबे तो इसने कहें कि जब इसान की च्चेव में क्या हूं limited resources हूं resources कहते हैं हैं जिनको उसने यूज़ करना था ताके और चीज़ें खरीदे तो क्या थे लिमिटेड रिसूर्से मतलब ये कि वो साओ की रास्ते में जाते हुए डेट सो नहीं हो गए लिमिटेड मतलब कि जितने थे फिक्स ही रहे तो वो कहता है कि इंसान के पास जब फिक्स सा मौट मे कि वो ज़्यादा से जयादा खाँशे कैसे पूरी कर सकता है उस टे लेगा अब हो सकता है और आप मैंने ऽिनी लेनी है लेजति लेने हैं तो यह भी डूस्ति नहीं ले सकता है सिर्फ लेज़ भी ले सकता है या दोनों भी ले सकता है तो उसमें वो क्या करेगा हो सकता है उसका बेस्ट रिसियन यह होगा कि वो चीनी थोड़ी कम ले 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 और उससे लेज़ भी ले ले ताके उसका क्या हो जाए दोनों खायशात पूरी हो जाए तो इस तरह से अपने पैसों में वो अपनी unlimited वार्स जैने के दो तीर खायशें पूरी करेगा तो हम क्या कहेंगे इस ताइम जिसने लिया है उसकी study एकनामिस के पर इसके बाद यहां पर क्या है नेचर आफ एकनामिक्स की नेचर क्या है जैसे एक बंदे की नेचर होता है कोई बंदा होता है कोई एक एक बात के उपर गोर करता है इस तरह से एकनामिक्स की नेचर है कि किस तरह की है एकनामिक्स की तबियत कैसी है वो कहते है एकनामिक्स साइंस भी है और आर्स भी है यह क्या बात है जिसको हम आगे देखते हैं वो कहते है एकनामिक्स साइंस क्यूं है वो कहते है साइंस इसलिए क्योंकि यहां पर हम क्या करते हैं एक्सपरिमेंटेशन भी करते हैं और यहां पर हम कनिकुलियोंस बनाते हैं नताइज अखस करते हैं अगर आपको याद हो आपने मैटरिक FSC में साइंस का सब्जेक्ट पड़ा हो गए जिसमें फिजेस के मिस्टियों और बायों होते थे तो हमें सबसे एक्सपरिमेंट के हबहाले से देखा जाए तो फूशेक्स के मिस्टी हो इसमें क्या था कि साइंस में हम मुक्णफ कराया है तो उसके रिजल्ट में यह चीज़ बनी है सपोज एक कामर एक्जम्पल है कि H2O प्लस O को मिलाया तो H2O बना हिड्रोजन और अक्सीजन को मिलाया तो पानी बन गया यह एक कामर एक्जम्पल जो हर किसी को बना है यहां पर हमने किया कि एक तजर्बा किया है कि हड्रोजन और अक्सीजन को ऐसे मिला रहे थे तो बाद में देखा तो पानी बन गया तो फिर इसके एक्सपेरिमेंट हमने किया है तो पहला स्टेप होगी एक्सपेरिमेंटेशन उसके बाद क्या हुआ हमने रिजाल्ट यह निकाला कि अगर हेड्रोजिजन और अक्सिजन को मिलाया जाए तो पानी बनते हैं यह हमने क्रिकुलियन बना जाए अब वो कहता है कि इस तरह कि जो हम साइंस स्टडी का रहना इसकी पी आगे दो ब्रांचे हैं एक है क्या है कि हमारे पास पहले एक समझने कोई प्रड़क्ट है सुपोज ही चीनिक की एक्जमपल ले शूगर की वो कहता है कि शूगर का जो वन केजी था यह पहले था हंड्रेट उपीस तो दिन में टैन केजी बिक जाता था उसकी बाद जब हमने इसकी प्राइस एक सो बीस किलो कर दी तो अब ये डेली का आठ किलो बिकता है तो उसने एक तजर्पा किया था कि अगर मैं कीमत बढ़ाऊ तो क्या असर पड़ेगा तो उसे पता चला कि उसने कीमत जैसे बढ़ाई उसकी दिमांड काम होगी लोगों ने खरीदना काम कर दिया क्योंकि चीज महंगी ह तो ये उसने तजर्पा करने लगा था कि अगर मैं एक चीज मही करूं तो लोगों कर रियक्शन क्या होगा तो लोगों ने यही रियक्ट किया कि पहले ज्यादा लोग परीट देते अब कुछ लोग एफोर्ड नहीं करते 120 रुपे किलो चीनी तो उन्होंने लेना कम कर दी तो उसके बाद उसने रिजाट निकाला कि अगर किसी चीज की कीमत यानि प्राइस को बढ़ाया जाए तो उसकी तलब यानि डिमांड काम हो जाती है तो ये क्या हुआ उसने रिजाट निकाला तो ये उसका एक्सपेरिमेंट था उसके बाद ये उसका रिजाट था तो हम क आप समझें, ideal जो डैडी मैंने लिखा हुआ यहां पर, एक वो चीज होती है जो हकिकत में चल रही होती है, एक होती है जो हमारे लिए ideal situation होती है, हमारी खायश होती है कि कास ऐसा हो, वो कैसे, कि जो बेचने वाला यहां पर बनना था, उसकी खायश क्या थी, उसकी खायश यह कि मैं चीज महिंगी करता जाओं लोग ती भी खरीदें ताकर मैं ज्यादा मुनाफ़ा कमाऊं यह उसकी खायश थी लेकिन हकीकत क्या थी कि उसने कीमत जैसे बढ़ा ही डिमार्ड या तलब कम हो गई यहां पर हगीकत क्या थी कि कीमत को बढ़ाउं तो लोग भी खरीदें ताके मेरे पस ज्यादा प्राफ्ट हो यहां पर जो हगीकत में जो असल सीक्यशन थी वो थी प्राइस को बढ़ाने से डिमार्ड कम होती यह ये एक पॉस्टिट साइंस है what activities, कि हकीकत में है कि हाइ यह है, यह कहला है, इर्ग है, हकीकत है, उसके बाद नॉन्मीरग क है, यह आइडिया सिचोइशन है, मिश्या स्ब्स्थियोशन, what it should be, के होगों कैसे चाहिए उसकी हैं, और छाहिए कि मैं कीमित बडू तो ढूंद फिर भी बढ़े। वो किया कहता है वो कहता है यह फिर छांस होसकता था लकिर हुई नहीं लोगों ने UART倒 आरट किया। इसने कीमत बड़ाये उन्य México था कम कर दी वहां पर चीजों को create किया यहां पर चीजों को apply किया यहां पर हमने तजर्बा किया था कि price बढ़ा है तो demand के उपर क्या आसर पड़ेगा फिर result निकला कि demand कम होती है अब यह तजर्बे हर दफा निक किया जाते अब यह end पर जब result हमने लिख दिया था ना उसके बाद आप हम कर चुके थे अब हर दफा हम उसको apply करेंगे अब हमें DCN जब लेंगे तो हमें एक statement अल्रेडी मिली हुई है एक आर्ट स्टेट्मेंट मिली हुई है इस तरह से हमने जो science में तजर्बा करते हैं अब next जो भी DCN लेते हैं हम उसी तजर्बे को यहां पर इस्तमाल करते हैं इंप्लीमेंट करते हैं और वह जो वहां पर result अखस किया कि price brand से demand कम हुई अब हमें इस चीज़ के यकीन होगे अब हम उसी को apply करेंगे जब भी कीमत बढ़ने लगेंगे तो हमारे दिमाग में होगा कि इसकी demand कम होगी उसक माइक्रो का मतलग क्या है नेम डेरिवेशन नाम निकला कहां से है अगर आपको याद हो मैंने बताए है कि इकनॉमिक्स में चार लोग होते हैं इंडिवीचर या हाउसोल्ड फिर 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 गॉर्मेंट फिर फॉर्टेटर यहां पर अगर देखा जाए और चार मैंसे जो पहले जो थे ना इंडिवीच्वल और फिर उन दोनों की स्टडी को हम देखेंगे माइक्रो इकनॉमिक्स में और अगले थे गॉर्मेंट और फिर ट्रेडर इन दोनों की स्टडी को हम देखेंगे मैक्रो इकनॉमिक्स में तो इस तरह से यहां पर माइक्रो इकनॉमिक्स को तो हम यहां पर individual जा household और farm को discuss करेंगे तो वो ही कह रहा है कि consumer यानि individual जा household उसका नाम ही consumer है कि को वही चीज़ों को खरीदने गया था यूज करने के लिए तो वो कहता है consumer और farm इन दोनों के आम life में जो functions होंगे जो behavior होंगे उसको study करेंगे जो हम कहेंगे माइगरी ठामिस है वहां पर कैसे decision होंगे उनके एक decision making और दूसरा allocation of resources मतलब क्या कि बंदा जो चीज़ लेने गया था उसकी जेब में 100 रुपै थे उसने वहां पर decision लिया है कि उस 100 रुपै को वो किस तरह से इस्तमाल करें अपनी खायशाथ पूरी करने के लिए तो यह क्या हुआ उसकी decision making दूसरा क्या allocation of resources allocation का मतलब होता है चीज़ों को specify करना कि फलाँ मेरे पास जो जीज़ है इसको मैंने उसकांग के लिए इस्तमाल करना है अब उसने वहां पर जो 100 रुपै थे उसने दिमाद लगाया था और का था कि यह मेरे पास जो 100 रुपै हैं जो कि मेरे लिए resources हैं जराए हैं इनको किस तरह से मुक्तस करना है एलोकेट करना है डिवाइड करना है अपनी खाहिशाथ के लिए तो उसने वहां पर डिसीज़ लिए कौन सी चीज़ें करीजनी है और कितने रुपै कि इस चीज़ पर लगाने हैं यह क्या हुआ हुआ डिसीज़ मेकिंग और एलोकेशन अपर इसके बाद प्रोफैसर के यी बोर्डेश की डेफिरेशन अफ इकनामिक उसने इकनामिक क्या क्या था उसने क्या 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 अगर हम पूरे मौलक के अंदर जितनी भी दुकाने हैं मुझमूरी तोर पर उनको सट्डी करेंगे तो वहोगा मेकरोएकनामिकач ऐक बड़े लवल पर बात लाकिन किसी एक डुकान को लिसक्त करेंगे खोरे लवात क्यांगे ये चोटे लेवल फर बात इक popcornर चेजिए अचीज़ को हम लिसक्त 은 तो हम क्या कहेंगे, यह कहें, माइक्रेक्रामिक्स है। इसी तास से उन्स चीज़ों की प्राइसेज़ को या जो फर्म यानी फोटोकाफी वाली दुकान में बंदा काम कर रहा था। उस अकेले की तरखाख को दिस्कस करेंगे, अगर wages को या income को, फो हम कहेंगे, यह micro economics है. तो ओक क्या ग्यांस के को डीमांड को डीमांड अन सफ्लारए मार्थी। फिर production theory. कास्ट अप्रोडक्शन यह क्या होगा कंजूमर क्यूरी से मुराज कि वह अकेला बंदा जो चीज दुकान पर खरीदने गया था चीज़ों को इस्तमाल करने के लिए कंशूप करने के लिए तो वह कहते है माईक्रोड्स में उसके लिए बंदे को भी डिसक्राइब करेंगे उसके बाद वह क्या कहता है कि वह जो चीज खरीद रहे ताना हम ने का तरफ इसने चीज चीज की तलब किया यह यदि इमांड और जिसने चीज बेची थी वह कौन था फार्म यानि सेलर तो इसने सब चीज को सफ़लाय किया था तो उसको भी माईक्रो में सटी करेंगे तो त्व मने काया है कि नहां पर चार जीजन को इस्तमाल करके चार चीजम का खर्चा उसने था कास्ट लगाई थी तो उस ब्रॉडएक्ट्सन के उदबर तो भी सीमें डिसक्त सके भॉचने वाल लेंगे और यह जो कंजुमर थे और लिए और इनिवीड़ी यह खोक्राइब मतलले का कहते हैं था पी कॉम देटारी पॉम्डियूटी क्याते हैं है उसकी जी से क्षब्टतिक कोई चीज कोई शक्कालाई तो इन गुड्स को हम पॉमटिटी कहते हैं तो वो कहते हैं चीजों की निजने कि एक His के दिमांड को भी मार्विकिर है चीजों का हैं फिर वो प्रडेक्शिन पॉर स थे लैंड लेबर केप्टियर उनको तरह निकाला उसका प्रॉपिर निकाला उसका इंट्रस्टन कनाते है तो वो उनकी प्राइसिंग थी है किस हमकी फेक्टर प्रोडिक्शन की तो इसके बार वेलफेर क्याता है Allocation of Resources for Maximum Welfare of Society ठीक है मतलब क्या है कि इंसान अपने जुरुआत पूरी करने के लिए अपने चीजों के जैसे जैसे ऐलोगेट करता है कि मेरे 10 रुपए इस काम के लिए है 20 इस काम के लिए है उसके बाद क्या की एकनामे कुछ्चन माइक्रेकनामे में हम एक और चीज भी देखते हैं What to produce, How to produce और Far Home to produce ठीक है अब इसमें क्या हुआ कि सब्सक्राइब एक बंदा है इसके बाद वो यह देखता है कि मेरा प्रडाक्ट बिके का ज्यादा कहाँ पर इसकी ज्यादा डिमांड होगी कहाँ पर मतलब कोन से लोग इसको फ्रीदेंगे Far Home to produce तो यह जीज़ें सारी प्रोड़क्शन से रिलेटेट है तो फर्म कहा है फर्म के बाद वो इसके बाद इसके बाद वो माइक्रोडामिस की इंप्रड़ जोगांडाथ है मैंक्सिमा में अफ्र जोगेस सकार्स वही कहते हैं मतलब शार्ट चीज जो मुटतर हो जहाँ कहसा थे कम निकिडार में हो तो वो कहते है कि एक इसने प्र्मोग में जो उसके पास limited पैसे हो फोड़े से उसको वो कैसे कैसे use करता है मुक्तस करता है मुफले कामों के लिए ताके ज्यादे से ज्यादा फैदा हुटाए तो यह भी हमने देखे है मैक्रिक्राउस में प्राइस रिटर्मिनेशन अब हम देखा जाए कि आकर एक बंदा ज्यादा च सब्सक्राइब करें इसको सब्सक्राई को सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का लिए और पर-जो में शुपने पर जो प्रमॉटेम्टक कीज्जाइब है Exchange rate stability का मतलब यह है कि हमारी कौन सी currency है, rupees में होती है और बाहर की कौन सी dollars में होती है तो इन दोनों काम किस तरह से इनकी value को maintain रखें इसके बाद क्या करते Assist finance minister in setting the fair tax rates part tax collection यह वैसे micro economics के objectives है सारे लेकिन यह micro बड़े लार कोई काम जब होता है तो उसके कुछ ना कुछ बेस भी तो होती है ना तो यह बेस बनाने में Micro economics करता है इसके बाद क्या limitations है limitation मतलब क्या होगा कि Micro economics कहीं कहीं पर नाकाम हो जाते है कुछ-कुछ चीजों को डिसकति करती कैसे it doesn't represent the complete farm of whole economy मतलब हो कहता है के whole economy मतलब एक पूरे मोल्क की जो economics है economy है मैशात है वो पूरे मोल्क को discussing करती Micro economics क्योंकि पूरे मोल्क में तो चार एजेंट्स हैं अच्छा feedback आप लोग आया है तो यह मैंने कोशिच किया कि आपको लेक्टर की जुरोती ना पड़े वैसे लाकिन यह कि एक रिवायत है तो लेक्टर चलती है it doesn't help in solving some necessary issues trade imbalances foreign debt inflation inflation कहते हैं मैंगाई को foreign debt बरूनी करदा trade imbalances का क्या मतलब है वो foreign traders हैं हमने का कुछ चीज have import करते हैं चीजें लेकर आते हैं पैसे बाहर के लोगों को देते हैं export करते हैं बाहर के लोगों को चीजें बैशते हैं और पैसे लेते हैं तो इन दौनों पैसें की value में अगर कोई उपर-र-निशी हो जाए ज्यादा पैसे मुल्क से बाहर जा रहा हो और कम आ रहा हो ज्यादा आ रहा हो ठोड़ा कम जा रहा हो बाहर इस तरह से दोनों में अगर से देखर से बाहिन्स के रहा हो जोन प्राणकल में प्रांटर कहरा है अटारी में वी डिशेज्स पहले ninetyc tek उनकर 123 कर दोन हो करकर काम कर रहा था उसकी हम अगर इंकम या वेज़स को स्टड़ी करेंगे तो यह माइक्रोइकनमिस है लाकिन पूरे मुल्क के लोग मिलकर कितना कमाती है अब उनकी अबर जब हम इंकम यह आमदन को देखेंगे तो हम क्या कहेंगे यह कहें नैशनल इंकम है वैल्य आफ उसके बाद के स्कोब फिर इसके यह जी है कि मैंकर इकनमिस के इनके चीज़ों को स्टड़ी करती है इसका फैलाओ कहां कहां तक है डिटर्माइज इकनामिक ग्रोथ एंड डिवेल्प्मेंट आपने कंटी पर कैपिटा रेयर इंकम क्या हुआ कि एक मुल्क में ओवराल हम इस मुल्क में जो भी चीज़े हैं जाता वो दूसरी चीज़ों के इस्तमाल करने के लिए जैसा के हमारी पोटोकापी और ट्रिंटिंग की एक्जेंपल के अंदर इस मुल्क में जी इस मुल्क में जितनी चीज़े हमारे मुल्क में है अगर हम उनकी वर्फ को समझें तो भी नेशनल इंकम है जा उन Color इंकम हो एक पर आप देखें हैं अब जहां ही रिजार्ड और इस्टाइब करें इसको वाइंट इसको बार्फित करेंगे कि वह मुल्क में ओवराल डिजा की प्राइश की प्राइस की तरह होंना चाहिए भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की तरिम्यान जो पैसो का दबादला है और अब यहां पर हम देखें अगर ओवराल हिंट लेता हूं कि पहला किया रिजर्ड औरियंटेड इकामिट पॉलिशी बनाएं उनका कोई अच्छा रिजर्ड होना चाहिए हुआ हमारे मुल्क का जो सबसे बड़ा बैंक है जो ओवराल सारे बैंक करता है उसे हम सेंटरल बैंक या स्टेट बैंक कहते हैं तो स्टेट बैंक की जो पॉलिशी होती है हम कहते हैं यह हमारी हकूमत इस मुर्थ में जो जो पैसुन से रिलेटेड पॉलिशी बनाती है बजट से रिलेटेड के हमारे आप इस साल का बजट इस काम से इस्तमाल होगा इस साल इतना जो भुजड है वो इस चीज के लिए इस्तमाल होगा वोंसले प्रोजेट से लूपर तो गौर्वेंट की जो पैसु से रिलेटिड पॉलिसी होते हैं यह फिस्कल पॉलिसी है फिस्कल मतलब बुजट से रिलेटिड इसके बात यह पार कमर्शियल का मतलब होता है बिस् मतलब क्या होगा कि इस मुल्क में कितने लोग रोजगार पर हैं और दिमांड और सप्लाइब करता है लेकर अगले क्केने नहीं के बहुत थी आवर पर यहां यह क्क इन्जी मांड कर रही है तो यह में आता है तो किसे कहते हैं सूद को कहते हैं जो किसी पी चीज के ऊपर सपोज आप इंक से कर्जा लिया है तो बैंक की पॉलिसी होती है कि यह कैसा जाब वापस करोगे तो इसमें 2 परसंट, 3 परसंट, 10 परसंट तूद होगा, इंट्रास्थ होगा, प्राइस को प्राइस को स्टेबल सकते हैं तो यहां पर ज्यादा पैसा आ रहा है मतलब क्या हुआ कि हमारे पास ज्यादा पैसा है अब यहां पर मिसाल है जैसे एक बन्ने का बैंक अकाउंट होता है इसी तरह से हमारे मुल्क का भी अकाउंट है जिसे हम कहते हैं करांट अकाउंट अब अगर उस करांट अकाउंट में क्या होते हैं पैसे होते हैं अब हम यहां पर तिजारत कर रहे हैं, फारण ट्रेडर हैं, हम ज़्यादा चीज़ें पाकिस्तान से बाहर बेज रहे हैं और पैसा आ रहा है, और कम चीज़ें पाकिस्तान में आ रहे हैं और पैसा जा रहे हैं, तो यहां पर जब हम जोनों के रिजार्ट निकालेंगे, सौर जा रहे हैं और अस्वी आ रहे हैं तो यहां पर 20 रुपए की कम ही हुई तो यह टैपी से हुआ तो यह फारंट ट्रेटर यानि बैलेंस अपयमिट हो गया मतलब यह किसी मुल्क में अगर कोई इकनामिक इसू हो आगिया है तो उस मुल्क के पास पैसा ही नहीं है कि मुल्क कैसे चलाए तो उस में भी मेंक इकनामिक सपोर्ड करती है मुखले अपनी पोरीशिस के तुरू अब यह सारी चीजने बेसिकली हैं डिटेयर वाली यहां पर बड़ा मुश्किल है आप लोगो को थोड़ा हींट देना थोड़ा समझाना भी और लिमिटेट करना क्योंकि यह ओर आल पह अब अगर हम माइक्र करांश पर देखते हैं तो हम एक अकेले बंदे की इकम को देखते हैं अब पूरे मुल्क में हमने देखा है कि यहां पर 10 अरब और मुल्क की इंकम है तो हमने वहां की अपादी के उपर उसे डिवाइड कर दिया तो हमने कहा है कि यहां पर आप समझ रहें कि 20,000 हर बंदे की इंकम है अब को सकता है क्या पता कौह पता कों सांखना क किस प्रफेस्ट मैं है दो हमें तो नीकिसा रहा हैं तो यह तो समय कृइक प्रफेस्ट में है लिए इसंगर से अक्मार को इसकल रहताиль नहीं दोह। शोज़िस परफेशन से आ रही है इसके बात के इन्टर डिपेंटेंस ऊफ मैंक्रो इकठमिस मतलब यह कि कुछ अइसे हाल आप इसमें गांट हमक्रो का मैंक्रो से कोई तरफ नहीं और मैंक्रो का मैंक्रो से कोई तरफ नहीं स्टेप्स तेकन बें इंडिविजर इंटर्पिनियोर एक माइक्रो लेवर आज जेनरली बेस्ट नुट कंडिशन अफ तर एकॉनमी मतलब क्या हुआ वह कहता है कि अकेली तुकान बनाई है ना तो यह नहीं के बास उसने अकेली तुकान बनाई है तो उसका कोई घर्ज ही न पसंद किया है इसके लबाई यह कि यहां पर जो मैं कारोबार करूंगा वह से के और भी होगा यह नहीं ऐसे उतनी के कारों के बंदा है और मेरे दुकान बंद कराके जाए तो ओबराल मुल्क की सिचिएशन देखना पड़ती है कारोबार करने के लिए इफ दी ओबराल एक कर दो पर जाए यहां पर मेरा कारोबार से के और है यह तुनी कि काल को कुछ बंद हो जाए यह सही चलेगा या को तंग करेंगे लोग बड़े लेवर पर तो होता ही है फोटे लेवर पी बहुत है कि कोई अगर दुकान बदा बनाता है तो इस मूप में बूद लोग अच् लिए बीटिविट्राइब था दिश्टेप अगया मितने तो द्रेक्रोड नहीं हो जाती जो हम देखते हैं कि इस मुल्क में 100 दुकाने हैं लाकर लेकर इंडिविश्ट्राइब भी तो अगर हम उनको एक करके डिसकुश्ट्राइब तो उनकी कथा करेंगे इसक्तुम m.k.ms अब बन्दे की आमतन टोटल साओर पर है लाकिन उन में से वो प्रास रुपए हर्च करता है जिसके बाद वो क्या करता है तीस रुपए सेव करते है और बीस रुपए किसी और कारोबार में इन्वेस्ट करते है अब जो उसने खर्च किया थे ना पचास रुपए हमने का था उसने इंकम को यहां पर खर्च कर दिया है खतम कर देडिस पोज कर दिया है तो वो क्या कहता है यह इसके बात हो गई अब एक बंदा है जिसके पास खाने को कुछ नहीं है तो मतलब क्या हुआ यह उसकी बेसिक जरूरत है एक बंदा है उसको पहनने के लिए टपड़े रहने के लिए खारट के लिए खाना तो ये उसकी बुनियाद भी जरूरी आता है लाकिन एक बंदा है वो कहता है कि मेरे पास फलाओ मॉडल की गाड़ी होनी चाहिए अब ये उसकी ऐसी चीज नहीं है कि जिसके बगार बो जिन्दी गुजारी नहीं सकता खाना के बगार इंसान जिन्दी वाकिन नहीं उजार सकता है लेकिन गाड़ी के बगार को उसार सकता है तो जो उसकी बेसिक निसस्टीज होते है लाइफ की उसके सर्वाइवर के लिए जिन्दा रहने के लिए तो हम कहतें ये नीड है लेकन उसके लाइग को इंजोए करने के लिए जो उसकी असाइश होती है लगी फिरी उनको अगर हम देखें तो वह उस इसना कीवांटबिज अच्रेक्टर ये व इनकानोमी ज़ने आको सबसे से पहले का 25 कि इतने लोग होते मतलब कि किसी मलक की मैसित में उनकितздर्च करने वाले बन्दे हैं या वार्टिसमेंट का है या उसके बाद पहले रॉसके बादब क्वर्मेंट और उसके बाद पारंट प्रेडर्रस यह सारे अपनी जिनदकी में कोई प्रवार्ट ये लेती हैं अपने पैसे बगारत से मुतलिक कैसे एक बंदा ुद जब यहाँ पर चीनी और फ्रकार का पर काहँ पर कारोबार करें फिर कहां पर का लीज़ करें गौर्र मीज़ यह देख सहुशनी इसा प्रवर्ण पर उन्होंट पर्स बार्त topic आंप कि हमें किस मुल्ख के साथ इंपोर्ट करने है कहां से और नहां पर एक्सपर्ट करनी चाहिए और कीमत करिक्षाई है तो इस तरह कि यह सब क्या होए टैजिंधी यह हम कहते हैं यह क्या है इसके बाद इस पार इसके वही ताइप सो बता रहा रहा है जो मैंने आलडी आफ़ी पहला क्या था कंजूमर या हाउसोड जो चीज़ों को खरीदता है ताके उनको इस्तमार कर सके मतलब एक बंदा है जिसे भूग लगी हुई है और वो बाहर गया है वोटर पे खाना खाने किसी दुकान कि गारो भार में कहीना की जब गार की ज़ुटान की जुरूर पूरी करने के लिए दुकान की जाता है चीजें वगरा खरीदने के लिए अब वो चीज खरीदने वाला बन गया ते अलोकेट दियर इंकम साटिसफार डिफरेंट नीड ये फिर पही बात आ गई है कि वो साओर बै को कैसे खाल सकरे उसके बाद क्या हैं फार्म्स क्या होते हैं ग्रूप अफ और्गनाजिशन्स को प्रोड्यूस प्रोड्यूस तो अन्डी प्रॉफिट मतलब होई कोई दुकान वगरा जो कोई बीचीज या सर्वेस जैनी डॉक्टर है वो टैबलेट्स भी देता है और उससे जैका वगरा भ बंदा है इससे मैं ये किदमत लूँगा ये कारूबार कराऊंगा ये काम कराऊंगा फलां वर्कर से तो इस तरह से वो जो चार चीज़ें फैक्टर अप्रोडेक्शन थी लैंड लेवर कैप्टर एंटर्पिनों उनको इलोकेट करते हैं कि फलां वर्कर वगरा से मैंने अपने मुल्क के अंदर मुफले कावनीन वगरा लागू करती है इस तरह समझने के सिकनल करना में जब तक वो ग्रीन नाओ ये कनून बन गए ये अपूमत कर रही है इसके बाद क्या करते है इत अलोकेट इस रिसोर्स टेक्स रैविन्यू और स्टाफ शैट्सपाइद नी सब्सक्राइद ने मोटर बे बनाई है वो शैरियों के जरूबा थी उनको एक रास्ता चाहिए ज़्यादा कि वो कम टाइम में साफ सुप्रे रास्ते से जाकर अपने ज़्यादा से ज़्यादा सफरताय कर सकें तो इस तरह से उसने क्या किया गवर्मेंट ने सहुलत पैद और थी उसने सफ लिए ज़्यादा इस वhou उसकी पिरिज़ता तो वो व करते हैं उसके बाद क्या है इस प्राइब करेंवाशन बता रहा हैं एजमाराव फैक्टर्स प्रॉडक्शन की प्रॉड़क्शन क्या है अब वो क्या थे जो लेंड लेबर कैपिटल और अब उनकी जिटियेश बता रहा है कि इंपोर्ट ये रिसोर्सेज भी था यूज रिसोर्स कोई भी प्रोड़क्ट जब कोई फर्म बनाती है तो उसमें जो चीजें इस्तमाल होती हैं हम क्या कहते हैं कि यह क्या हैं फैक्टर सब्सक्राइद को में एकी रिसोर्स हूं चीजे पर अब लेग्श रिसोर्स मतुड़ कि फ़रекоतर होिई कि अब यहाँ पर जभी जमीन के अंदर को ऐसी चीज़े हैं जो अलगज तके बाद जमीनियुट को bellini है जरा कुछ कि अज् hanya कुछ बाद मिल्डराज मादियात वगारा, forest, sunlight, water, wind power, mountains, deserts, climate, etc. उसके बाद क्या कहता है, वो कहता है, land कहें वैसे factor of production, because it depends upon another active factor of production, बज़न लेबर. मतलब यह है, वो कहता है, कि एक ऐसा, चार resources रहने total, कुछ ऐसे हैं, जो ड्रेक्टर पर ही खितमत देते हैं, कुछ ऐसे हैं, जिनकी खितमत लेने के लिए, किसी और factor of production के उपर वो depend करते हैं, मतलब क्या हुआ, एक labor है, उससे हमने काम लेना है, तो वो खुद काम करेगा, एक जमीन है, वो खुद तो काम नहीं कर सकती, उससे हमने काम लेने के लिए भी कोई ने कोई बंदा लगाना है, तो वो एक्टिव खुद नहीं है, वो खुद पैसे है, मतलब क्या कि वो खुद इसकाबिल नहीं है कि activity काम करे, उससे काम लेने के लिए हमने कोई और बंदा लगाना पड़ता है, अब जमीन के ओपर जो खेती बढ़े काम होता है, वो जमीन खुद तो नहीं करती, वहाँ पर हमें काम करने के लिए कोई बंदे लगाने पड़ते हैं, अच्छा, अब दुकान उसने फोटकापी बारे नहीं ली थी, यानि लैंड, उसका क्या reward था, उसके बदले में उसने क्या करना था, उसने क्या करना था, अमाउंट पेड पार यूस अफ लैंड, हैंग फेक्स प्रकापी बारे नहीं लाएंड, अब वो जो आपने आपको टोटली प्रिजेंट किया हुआ है, कि मैं इससी सिट्वेशन में हूँ, दे नहीं के काल को मैं छोटी हो जाओं या बढ़ी हो जाओं, तो वो जैसी थी वैसी ही थी, तो क्या हुआ हुआ फिक्स थी, ठीक है, उसके बाद किया था, वो कहता है कि गुएंड फोटकापी आप्रियूर्ट के कारोबार करने वाले नैं, उसके बदनraw में उसने उसका रेंट दिया था, तो जो रिवाड हुआ हुआूा, उसके बाद कहा हुआ है लेबर, लेबर कहा हो मन रिज्ल प्र्आपर्त कि दिंद् तो यह एक इन्सान की तरफ से एफ़र्टी तो हम कहते हैं यह हुमर रिसॉर्स है यह लेपर इसकी बिसाल उसने जी है रोड ब्रेकिंग की मिनिंग, टीचिंग, काउंसलिंग वगारा अब एक टीचर है जो टीचिंग कर रहा है तो वो दिमाग भी इसके लाव जो बोर्ड प है, इससे काम लेने के जिए जरूर नहीं है कि हमें किसी और चीज की जड़ुवत हो, और इससे फैदा हम वैसे दुच्छी जिचरी सब्का सकते हैं, एक समीन है वो खुद कोई काम ने कर सकती है, उसके लिए हमने कोई बंदा लगाया, और यह क्या है यह नहा सिर्क काम करत कि अब उस दुकान से भी हम पैदा उठा रहे हैं तो अब जो बंदा काम करता है उसका reward क्या होता है? Amount paid for taking substance of labor. उस बंदे से हम जो खित्मात लेते हैं उसके उपर हम उसको pay करते हैं, पैसे देते हैं, wage जिसे हम कहते हैं, मतलब कि उजरात या कोई salary वगरा. अच्छा, पैनम defines wages as sum of money paid under contract when employer to a worker for service provided. कि वहां पर जो बंदा काम कर रहा था, पोटो काविल जुकान पर, उसने क्या की थी? अपने मालक को अपनी खित्मात दी थी, उसके मालक को हम कहते हैं, employer और जो worker है, उसे हम कहते हैं, employee. तो इस तरह से उसने खित्मात दी अपने employer को और इसके बदल में employer ने उसने चो कुछ उसे amount दी है, उसे हम कहते हैं, ये उसका reward है, labor का. फिर क्या होता है, capital या आर्टिफिशल या man-made resource. ये क्या है man-made artificial resource which are used to produce other goods हैं सबसे. सब resources ही इसलिए होते हैं, ताकि उससे कोई और चीज हासल कर सके हैं. एक दुकान थी, उससे कोई ना कोई हमने machine जाकर product बनाया, कोई बंदा था वरकर वो काम करके कोई ना कोई और product देता है, इसता से एक machinery है, एक machinery भी एक good है, और जो वहां से photocopy print निकाले, वो भी goods हैं, लेकिन जो हमने print निकाले, वो क्या हमारी inventory है, जिनको हमने पेचना है, ना कि कोई और चीज या हास इसके लिए जो हम कोई ऐसी goods, ऐसी चीज हैं, जिनको इस्तमाल करके कोई और चीज हासल करें, बनाएं, वो capital goods होती हैं, ठीक है, लेकिन कोई ऐसी चीज हैं, जो सिर्फ हम बेचने के लिए बनाते हैं, मजीद उन से कोई चीज नहीं बनाते हैं, तो उनको हम कहते हैं inventive बग machine, plants, equipment, factory बगारा ये सारी चीज हैं, उसे बाद के a great deal of capital in an economy is paid for by the government, for the transport network, railways, अब ये भी क्या हैं, ये इन से फैदा उठाते हैं, अब ये एक सुपोर समझ लिए motorway है, तो motorway हकोमत इसलिए बनाई है, ताके motorway को बेचे, क्या daily हकोमत नए motorway समनाती है, और उनको बेचती ह इसलिए नहीं, उसे motorway बनाई ताके इससे पैसा कमाए, तो उसने क्या किया, motorway बना लिए, एक capital के तोर पर ये investment है, ठीक है, capital आम तर पर कहते हैं, हम investment को, लाइकन यहाँ पर हम economics पाट रहे हैं, तो हम capital समुराद कोई ना कोई machinery लेंगे, पैसे नहीं समझेगे हम, ठीक है, वो हम accounting में समझते हैं, उसके बाद आप यह जो हमने machinery लगाए थी, उसका reward कहा है, amount paid are received for using capital goods, एक मर्स पाट से इंट्रस्ट इस प्राइस पेड़ पार use of capital, समझ नहीं कि एक फोटोकाप्ने वाले ने बिजनेस टार्ट किया था, उसने यह नहीं कहा था कि यह machinery मैं वैसे यह आपर नई लेकर खोएद रहाए उससे संझाता कि वो एक उधार के तोपर दे रहा है उस अपने कारोबार को, कारोबार और उसका मलक दोनों अलगे एस समझे, उससे क्या min Roger आप फ्रेद करोगाई है यह तो उसने समझे कि यह अपने आपने कारोबार आप खोशर के तो तो इसका हमने कुछ न कुछ परसंटेज निकालनी है हर मही ने तो वो उसका रिवार्ड हो गया उसके बाद के एंटर्पिन्यूर्ज यह वो बंदा है मालक जो कारोबार जिसने किया था उसने रेस्क लिया था और इंडिविट्व और गुपर फिपर वो कंभाइन अदर फैक्टर आप्रड़क्शन मतला कि ओवराल जिसने कारोबार स्टाड किया है उसने सारी रिस्मोंटी लिए थी ना उसने सारे फैक्टर आप्रड़क्शन मतलब लैंड लेबर कैपिटल कोई कथा किया फिर उसने ए भी यूज़ तो प्रोडियूस कोड़ मतलब क्या हुआ उस वो यह देखता है कि मैं अपने वर्क्र को कैसे इस्तमाल करूं ठीक है और कितना इस्तमाल करूं मतलब यह कि मेरे पास जो नामी बंदा काम करता है मैं उससे कौन सा काम कराऊं और पिर कितने दिन करां ते कितनी तो इस तरह से OTCM करता है इसका reward क्या था उसने सारे ये जो अपनी मेहनत की थी कारोबार established किया है किस लिए ताके profit या पैसा कमा सके profit given to entrepreneur for bearing uncertainties and bearing decision उसने सारा कुछ बर्दाश्ट किया है फैसले किये है और जो कुछ उतार चुड़ा हुगे uncertainty हुई है उस सारी चीजों को उसने clear किया ताके profit कमा सके कुछ और concepts भी है इसमें वो कौन से मतलब के इस chapter में consumption क्या थी कि जो चीज बंदा दुकान पर खरीजने गया था किस लिए ताके चीजों को यूज कर सके consume कर सके अपनी जूरत पूरी कर सके तो use our goods ourselves to satisfy human needs उसके बाद cap production ये वो firm की बात है firm क्या करती है अपने factors of production ये इनपोर्स जो चीज बनाने के लिए हम जिन चीजों करते है न हम कहते हैं ये इनपोर्स है और जब कोई चीज बने जाती है हम ये आउटकोर्स होते हैं और उसके result में जो product बनते है वो आउटकोर्स होता है अमने मुख्रिफ हमने हर एक करेक्टर सेople 진जनी अब अनकर है और इस तरह से क्या। शुरूब में मैंने कहा था जो टाप्ट में टैबलेट्स ती ती प्रडाक्ट से भी सैटिस्पाय हुमन नीड्स एंड वांस एंड गिफ यूटिलिटी कहते हैं कोई भी चीज से किसी भी चीज से हमें जो सैटिस्पेक्शन या तसली होती है ठीक है अब डाटर ने हमें अग्ष बीमारी है मैंडिस्टी होती है चीजों का हम खरीजते हैं किसलिए ताके हम वहां से साटिस्पेक्शन या तसलीग होती है यह हमारा जो प्राप्लम तब हो जाए इसके बाद वह कहते हैं अब यह चीजिजे मुख्लिक किसम क्यों है ताइप सब्सक्राइब को बेस हमारे पास होती हैं मैरेट गूर्स मैरेट गूर्स का होती हैं गूर्स विच्रियेट पॉस्टिफ एक्टर्नलिटीज का समझ लें मतलब इसक्ट प्रोड़क्शन अंड कंशंप्शन आपे गूट अर्शंस बैनिफेट ए थार्ड परसं विच ना डिरेक्ली इन्वाल खूट टें ठीक है अच्छा उनका इंपक्ट पड़े अब इसकी एक्जंपल बोगे रहा है जो इसके एक जुपी क्या रहा है यह को कैसे जमीन दी उसके अंदर को पार्क बणाया अब जब गवर्मन पार्क बना रही थी तो क्या उसने सारे शहरियों को इकठा तिया क्या बता out, आप आप पार्क में बैठेंगे या नहीं रहा हूं Delta, नहींगे कोई दिमाग में यह था की लोग रहा पर बैठेंगे कैं वहराल बंक्र कोई डिन्वाल्मेट नहीं थी उस उसमें जब वो काम हो रहा था लाकिन जब पार्क बन गई तो हर शेहरी वहाँ पर बैठने के लिए अलाओ है वहाँ पर बैठ सकता है तो इस तरह से उस पार्क क्या है एक पार्क कोई जंदी या बुरी चीज नहीं है ठीक है एक तो अच्छा आसर देती है एक पॉस्टिफ जो तरह जो उसको यूज़ कर रहा है वो डिरेक्टी नहीं था पार्क के बने के दुछा लाकिन वो इसके फैदा उठा रहा है उसके बाद डी मेरिट गुर्स विच्रिये ट्रियेट एक्टिफ एक्स्टिफ परड़िटी विच ना डिरेक्टी इंवाल्ड इंदी दुकान धार ईए उसने छिग्रेट पेची एक बंदबाः उसने सिग्रेट लिए अब वह बंदा बाः दुकान के खड़े होकर इई उसने अब साहत जो लोग आ जाए हैं वो भी सिग्रेट केस्यमे से परिशान हो रह어 हैं हाला कि उनका पसूर को और को लिया है ना तो ल अवान को, नान राइबल और नो कम्पिटीशन, और नो बन के प्रिवेंट इस नान एक्स्टूडीबल नान लो दिमूबर, मतलब क्या हो कहता है, एक तो ऐसे चीज़ें हैं, जो हर बंदे के पास आटोमेटिबली हैं, कोई बंदा उनको अवाइड नहीं कर सकता, और ऐसा भ ठाजेंफल क्या कहता है, वो क्यता है, ब्रैंड अफन नो ब्रैंड ऑफ नेशनल डिफैंस सिस्स्टम, मतलब क्या हुआ, हमारे मुम में ये सेक्यूरटी अदारे हैं अब ऐसा नहीं है कि हमारे मुल्क में को पांच शे सेक्यूर्टी इदारे मुखले था लिए और वह रहे हैं और वह किसी के लिए कोई आप पूलीस को निए कोई और ओ तो वह कहता है कि किसी मुल्क का अभियाबर एग्जेंपल से नेस्टर दिए पहले मतलब यह कि हमारे मुल्क का जो security इदारे हैं वो उस मुल्क के हर शहरी के लिए एक चैसे हैं और कोई शहरी यह नहीं कह सकता कि नहीं यार मैं security इदारे से कोई तौलब नहीं रखना चाहता यह मुझे defense प्रवाइड ना करें तो ऐसा नहीं हो ना तो मतलब क्या एक तो वो single defense system में कोई competition नहीं है उसके मुकाबले में कोई defense system नहीं है उस ball का प्लस यह कि यह हर शहरी के लिए कोई इसको avoid नहीं कर सकता कि नहीं मैंने इसको use नहीं करना यह हर किसी के लिए उसके बाद वो क्या कहता है प्राइवेट प्राइवेट क्या कहते हैं यह आम तोर पर इसमें कोई समझ नहीं कि साथ यह परस्नल चीज़ें देखी जाती है बूर्स भीचार सैप्रेटली अवेलेबल तो डिफेंट परस्नल्स मतलब वो public था कि हर शहरी के लिए नहीं है जो इसको use करना चाहेगा यह मतलब यह के जिसमें जो चीज़ें होगी ना तो उनका मुतबादल होगा डिफेंस सिस्टम का कोई मुतबादल या सबसी क्यूर नहीं था वो अकेला डिफेंस सिस्टम था लाकिन यह ऐसी चीज़ें होती हैं जिन में मुतबादल के दोर पर और भी होती है इसमें कैफिज जो कास्ट भी टेकन वाधा हैं इसमें अगर इपनोब इसमें कोई बंदा इसको अवाइड करना चाता है इन चीजों को तो कर सकता है कैसे कि सपोस्थ एक ब्रैड्ड हैं वो मुफ्ट में ब्रैंड की हैं तो अब ब्रैट का एक ही प्रैंड है पाइस्थान संत문्ण है , ब्रैट के लेने जाता है, तो इसके पूर्टीशन होगा, उसके बाद ब्रैट ऐस की है CHकू bucks में किसी को मतलब क्या हुआ कोई भी ऐसी गेम जिसमें क्या है कि कम्पिटिशन नहीं है और इसके बाद कोई इसको इसको अगर नहीं करना चाहता तो नहीं कर सकता और इसको अवाइड कर सकता है मतलब क्या कि सब्सक्राइब एक गेम है गेम वाला कोई भी कलब वगएरा है अब उसमें क्या है वो है अकेला ही उसमें कम्पिटिशन नहीं है लाकान जुरूरी नहीं है कि उसको हर बंदे ही इंज्वाइड करे वो हर बंदे कोई गेम वगएरे प्रोवाइड करे जो करना च के पानुन आरि प्साइप्रा है, यहां हम ने देखने हैं जो विलयुक्त के गैडी एक ताम सबस्त 강ाॉ क्या मिच फिर्विस देखना है ? मंतलब धियुइ क्या है है थालब क्या हुआ है ? अज में बाल की व्याद की स्क्रमार्भ यह पांच कभिता है अब उसकी इंकम हो गई है 10,000 तो पहले वो खुजारा करता था अब पहले 5 किलो ले ता हो सकता है आप घर में 7 किलो चीनी ले आए ताके मेरे गार के जो बंदे हैं वो अच्छे तरीके से यूज कर सकें कोई कंजूसी ना करें तो उसकी इंकम बढ़ी तो उसने चीजों को ज इसका मतलब क्या हुआ कि एक बंदे की आमदन जब बढ़ती है ना तो उसको तो तो दिमाग खराब हो जाता है और वो कहता है कि यार मैं जो पहले शस्ती चीजे लेताता ना घरीब घुर्बा वाली तो अब मैं ये नहीं लूँगा तो अब मेरे पास पैसे ज्यादा है त इसके के गुदारग कर रही कि बस उसकी इंकम बढ़ी तो उसे अच्छी बरी बाइक ले लेरी लेखें अब सुमझ लें कि इस बंदे की है कैसे इफिछर सपास था-पशल अहब उसकी इंकम बढ़ी तो उसने ब्रोचिये क tents के थे लाबा कमी से कामी है पहले किसमें इंकम तो उसने बुरी से अच्छी बाइक ली, डिमांड बढ़ी बाइक की, लेकर एक ऐसा केसे जिसमें इंकम बढ़ी तो उसके पास जो एक इंकम बढ़ी से इंकम के बढ़ने से इंकम बढ़ने से इंकम काम हो तो उसके बाद के है है मतलब क्या हुआ कि एक बंदे की पहरे सेलरी थी एक लाख तो उसके पास क्या थी उसके पाद उसकी सैलरी फ्वी डेड़ लाख है लेकिन उसकी डिमांड चेक करें उसने ट्रेट कार लेना स्टार्ट करती है मतलब क्या कि इंकम में इतना खुछास इदाफ है नहीं हुआ लेकिन वो परमत शर्थ बचाता रहा होगा तो इंकम के बंड़ने के वज़ाएं से उसने क्या किया डिमांड को इंकम बढ़े तो चीज़ ज्यादा लेता है तो इसके बाद इंकम बढ़े तो कुछ ऐसे किसे लेना शुरू कर देता है उसके बाद यहां पर एक्सेंपल यह इंकम इलास्टिक इस पॉस्टिव या नेगिटिव या मोर्दन बना इसको मैं एक्सपे नहीं करने लगा यह इन्शालाम आगे डिसक्स करेंगे इसका मैं आपको ज़रा सभी दूना उसके बाद क्या है दिविजिन आफ लेबर लेबर कौन था वही तो फोटकाप और प्रिंटेंग वगएरा में काम कर रहा था बंदा वरकर तो डिविजिन का मतलब होता है तक्सीम करना अब हमारे पास एक दुकान है उसके अंदर हमारे पास दस लोग है तो हमारी बड़ी सी कुछ टेक्टी ह इसमें दस लोग काम कर रहे हैं तो वहाँ पर हम क्या करेंगे हम उन दस लोगों को बुलाएंगे चलो गए चलो बएए जी चु काम है यह ऋने करना है यह ंस्टर क्यों करना है और हमने घर बंदे को एक के काम दे तिया protecting रिवी कि आप संपिसिपाइर करना वार्क को टास् तो स्पेशलाइस लेपर उसके बाद के रिजन बिहांड मोर प्रोडक्शन अंडर डिवियन ऑफ लेपर वो कहते हैं कि जब हम इस तरह से हर बंदे को अलग अलग काम देते हैं तो ज्यादा अच्छा इसका रिजाड़ निकलता है क्यों निकलता है वो कहते हैं लर्णिंग ब सब्सक्रिक करते हैं लेकिन अगर हम उसको कहेंगे ना कि आप marketing काल अच्छी कर लेते हैं तो वो कहेंगा ठीक है अब वो इसमें था भी expert और हमने उसको सिर्फ एक काम दिया है जो कि उसकी skills के मुताबिक था तो इसका अच्छा result निकलेगा लेकिन अगर हम पैस से बचाएंगे हम कहेंगे कि हर काम करता है तो हम क्या कहते हैं यह हमने असाइन किया तो इसका अच्छा result निकलता है एक बंदा जो खूद एक काम में तो हमें बजीज सिखाने की पर की decreases the average cost मतलग क्या कि अगर हम 10 बंदे लगा दें और हम एक बंदा लगा जा हमने कहा कि इसे तीन सार काम लेने हैं और उसका फैदा उसरा भी नहीं हुआ कोई एक अडमिशन भी नहीं हुआ लेकिन अगर हम दो रगाएंगे ना हर से अलगला काम लेंगे तो हो सकता है अच्छा रिजार्ट है ज्यादा एडमिशन हो तो हमें यहां पर जो खर्चा आएगा दोनों की सेल्वी देने में तो उसको कोई शू नहीं बनेगा उसके बार क्या है saving of time decreases the time required for production as it cuts off the time taken from switching from one production task मतलब क्या होगा एक बंदा मार्केटिंग का काम वहां पर बैठ कर कर रहा है तो वह एक ही काम कर रहा है ना तो वह time उसका waste नहीं होगा हम वह एक काम कर रहा है उधर से फिर को admission के लिए आगे है तो फिर वह उसके साथ काम बने लग जाता है फिर दुबारा उसने marketing काल की त इस तरह से यह time का ज्या होता है परफार्में सेम टास्क इंक्रीज़ देर एक काम करते करते हैं इंसान ज्यादा एफिशनेट और एक्सपार्ट हो जाता है और ज्यादा स्पेस्लाइट हो जाता है उसके बात के प्रमोर्श दी इंवेंशन एंट्रियेशन इंवार्मेंट एक लिए इस अधियरे इनवेशन इस नहीं हो एक अकेला बंदा जब क्या काम करते हैं जिसमें वह एक्सपार्ट हो तो वह इसमें सोच भी सार्ट भी करता है और नए आईडियास दिमाग में आते हैं तो यह दुद्धिश्पी से काम कर रहा होता है क्योंकि वह इस सब्सक्राइब यह एक वान पर समय लें कि मरपर स्मीन बंने तो किया का के भी तुमने कौश्टी सब्सक्राइब मिस्टर सीर्ट काम करनें तो पहले हमने यहां पर जोर किसके स्की ओपर दिया केए vita How हары हैं तो इस पैस के पैसे हां चम्हेशन का जो काम है बीकर ही करें इसे हो है कि पाप है इस हम उनले को श्रकर हुआ करें मिडिया क्पार्ऊब करकें धर Νार्मर लॉड़ा इस पार देख में भी नहीं होता है Specialization in regional and international context Okay, different countries have comparative advantages in production of different crops due to suitability of land, rain, water and required temperature Pakistan has advantage over other countries in the region in production of cotton due to fertile soil एक मुर्क होता है जिसमें माशीनरी बगार आज़ी होती है बड़ी बड़ी इस्टी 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 इस्टीए होती है उसकी שजमीन जो होती है वहाँ से वह कोई खेती बाड़ी काम नहीं कर सकते लेकिन कुछ मुलकों की जमीन ऐसी है तो खेती बाड़ी के काम अगरी कल्चर और ग्रेरा तर करके अच्छा फासरा फस्लें उबाकर पैसे खमा लेती हैं लाकिन वहां पर कोई टेकनोलोजी तना नहीं होती ही, वहां पर कोई इंडस्ट्री बड़ी फेक्ट्री बगरा नहीं होती है, तो यह जमीर के उपर डिपैंड करता है, कुछ से मतलब क्या हुआ है, इंडस्ट्री कंट्री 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 तो जिसमें एक्सपार्ट है वही करना चाहिए इसके पात क्या है Capital Formation Capital क्या था वो चीजें जिनको इस्तमाल करके हम और चीजें बनाते हैं जैसा कि फोटोकाप की रिप्रिंटेंग वाली मशीन है क्योंकि उनसे हम फोटोकाप रिप्रिंट रिकालते हैं Capital Formation अब उस मशीनरी में इजाफे क्वाम क्या कहता है Capital Formation Use of current resources to create capital goods such as tools instruments हमारे पास समझ नहीं 10 लाग है तो हमने बहां से 10 लाग हर्च कर रहे हमने मशीनरी लिए है Capital Accumulation for a particular country Accumulation का मतलब भी यह होता है formation किसी में इसाफा होना Increase and stock quantity of capital in that country over a long period आपना है कि जो resources है ना जो machinery है machinery में इजाफे को हम Capital Formation कह रहे है Machinery के stock making more of the capital goods वही capital goods में इजाफा of machines tools, factories current consumption is sacrificed for accumulation of capital goods इसका मैं मतलब आप उसाथा है कि suppose आप समझ ले एक बंदा है उसमें क्या करना है उसमें उसकी salary है इसको समझ ले 30,000 अब वह 30,000 हर मेने खार्च भी तो कर सकता है ताके वह अपनी जाइफ अच्छी उतारे लाकिन वह कहता है कि नहीं इस 30,000 में से मैं मंतली 10,000 बचाऊंगा ताके इन पैसे को बचाते बचाते मैं आगे कोई कारोबार करीच रहे कारोबार करने के लिए कोई machinery खरीच सकूँ क्या कर रहा है इस टाइम वह sacrifice कर रहा है जो वह consume कर सकता था पैसे उस consumption को वह sacrifice कर रहा है current consumption जो इस ताइम consumption को सकते थे पैसे consume वो उसको sacrifice कर रहा है किसलिए ताके वो पैसे कटे होते जाएं और कल को अपना कारुबार करने के लिए अगर आज वो खार्च अपने काम करेगा तो कालब इसकाबल होगा कि अपनी नहीं मशीरी खरीच सकेगा उसके बाद हमने क्या देखना है उसके बाद है creation of savings ठीक है creation of savings के savings done by the individual और household एक बंदा है जिसकी सेलरी है पांच हजार उन मेंसे वो दो हजार महीने का कर्च करता है तीन हजार वो सेव कर लेता ताकि कल को काम आ सके तो इसे हम कहते हैं सेव मनी पैनार स्पेंडिंग आल आफ दियर इंकम और परचेश अबूर्जा सकते मतलब वही कि अपने वो डेली रूटीन की जो चीज़े करीचता है उनके पर वो फ़र्च नहीं करता था कि पैसम को सेव कर सके लेव लेवल ऑफ सेविंग सेने कंट्री डिपैंड्स ओंडी पावर एंड विल उसे मतलब क्या कि एक बंदा है ना अगर उसके सेलरी से को समझ लेए कि पांच लाग है तो जूरी नहीं है कि वो सेविंग कर सकता है हाँ उसमें खाहिश होगी तो सेव कर सकेगा जिसके खाहिश होती है ना सेविंग की वो एने थोरी सी चोटी सी सेलरी में भी सेव कर लेता है कुछ न और किश पैसे वो कहता है कि सेविंग करने के जूरी है कि बंदे में कोहीं को इमнаइप वावर ओर खाहिश भील है जानई सेव करेगा. saving capacity depends on the average level of income and the distribution of national income जिसस्की ज्याइदा तंकाइए और उसमें विल भी है तो ज्याइदा पैसे सेव करेगा जिसमें कम तंकाइए विल है वो कम पैसे सेव करेगा लाकें जिसकी ज्याइदा तंकाइए विल कुछ भी नहीं है कोई भी खाहिश नहीं है सेविंग करने की तो उसके बाद क्या है जब इंकम बढ़ती है तो ज्यादा कोशे करते हैं से इसके बाद पैसे पहले उन्होंने बचाए इसके बाद क्या करेंगे अब थोड़ा हम पैसे को खरकत मिलाएंगे ट्रांसफर आफ सेविंग प्राम्टी इंडिविचल और हाउस्टू बिजनेसे यहां पर बिजनेस के एक संपल आप समझ रहे हैं ठीक है मतलब क्या हुआ कि हमने जो अपने घर में पैसे सेव किया थे अब हम कहते हैं कि आप पहल आपकर उनको हरकत मिलाते हं बैंक मेलेकर जाकर जमा कर देए हैं तो पैस उसने अपनी सेविंग को ट्रांसफर किया है मुबिलाइज किया है, हरकत मिलेकर आया है मुबिलाइजिएशन का मतलब होता है, ट्रांस्पर्मेशन ये हरकत मिलाना तो उसने अपनी जो सेविंग की ना उस से जाकर किसी बिज्नेस में जाकर रख दिया है किसे इन्वेस्टम्ट के लिए यह जो हमारे बैंक से होते हैं यह हमारे पैसों से जो हम पैसे वहां पर रखते हैं उन पैसों से कारोबार करते हैं ठीक है यह नहीं कि वहां बैंक के कौण में पड़े रहते हैं और फिर हमें दोबार आमनी किला रहते हैं नहीं हम जैसे पैसे बैंक में जमा कराते हैं तो बै जान्स ऑगीवन पैजी इंडिविटल इंवेस्टर्क और बंदें एंड बैंक और फिनाशल एंडेशन, इंच्छोर्स कंपरींस और गवर्मेंट वगर्मेंट वगरा यह उन सब की बात कर रहे हैं जो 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 पैंक मिचाते पैसे रख़ते हैं अच्छा, a well developed capital market, development of capital market is necessary for the increased rate of capital formation. मतलब क्या हुआ, कि अगर हमने machinery को बढ़ाना है, तो उन markets में भी अधाफा होना चाहिए, उन markets को develop करना चाहिए, मतलब industry को create करना चाहिए, जो capital को produce कर सके. A well developed capital market is likely to ensure proper mobilization and transfer of savings to the entrepreneur. वही बात है, कि हम सेवें को नहीं काम के लिए उसी के लिए वहीं पर ट्रांसफर कर सकते हैं, जो इसकाबल हो और उनको अच्छे मकसद दिले save, invest कर सके ताके पैसा कमाई, इन्वेस्मेंट होसे नहीं, मतलब क्या एक बंदे की salary आए, कुछ खर्च कि फिर savings जाकर bank में जमा कराई ताके bank उसको इन्वेस्ट करे, अब वो थी जमा कराई, ताके वो एक मकसद था करे, अब यहां पर इन्वेस्ट कर रहा है, bank, savings are invested to get a capital formation, ताके वो इजाफा हो, investment in real capital, assets used to produce more goods and services, इन्वेस्ट इन्टेगर यही नेसेशरी पर capital formation, this can only happen if there are enough businesses that are willing to take risk and accept uncertain certainty if these businesses have enough rate of profit, then it will lead to high capital formation, बत्रा सारा अपर वेड़ी डिपेंड करता है, कि एक तो महौल कैसा है, और दूसरा यह किसी business में profit हो सकता यह नहीं, और किसी machinery से अगर ज्यादा हो सकता है, तो फिर उस machinery को भी लोग ज्याद अगनाएंगे, इसके बाद कहाए, scarcity, scarcity यह स्कार् economic resources, resources जो चीजों को बनाने के लिए, इस्तमाल के लिए हासल करने के लिए इस्तमाल हों, यानि factors of production, land, labor, capital, entertainment, are always remain insufficient to fulfill human needs, मतलब क्या हुआ, कि हमारे पास एक इसान के पास है, जितने भी पैसे होना, तो हम यह नहीं कह सकते कि उसके पैसे इतने हैं, कि हम उनको count ही नहीं कर सक लाकें, इनसान की खौएशाथ को हम count नहीं कर सकते हैं, वो बढ़ती चली जाती हैं, इस तरह से हम पैसे को count कर सकते हैं, लाकिन जरूरिया इसकी खायशाथ को लें, तो वो कहता है कि इसान के जो पैसे जो resources हैना, वो limited हो सकते हैं, लाकिन इसान की खायशाथ मध्धे दान तक बढ़ती रहती हैं वो unlimited होती है तो scarcity का मतलब यही है कि हमारे पास पैसे कम हैं और खाइशात ज्यादा है available resources are not enough to completely satisfy all the bonds of individuals and government debt creates the scarcity कि हमारे पास जितने पैसे हैं न वो इस काबिल नहीं है कि हमारी सारी खाइशात पूरी कर सके हैं इसके बाद क्या है अपरशूर्टी कास्ट इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि हमारे पास सार पैसे हैं और हम ने वहां से जिनी खरीद नहीं थी दुकान से अब वहां पर हम चीनी खरीज ने गए लाकिन अगर हम चाहते तो हम वहां पर चावर भी खरीज सकते थे लाकिन हमने प्रेफर क्या किया हमने काई कि नहीं हम इस और पैसे चीनी खरीज नहीं है मतलब क्या हुआ कि ऐसी खायश जिसको हमने छोड़ा जिसकी जगा पर कुछ और लिया ठीक है वो उसकी अपर्चूरूटी कास्ट है मतलब यह कि अपने पैसे लगा कर जो चीज हमने हासल की है इसकी अपर्चूरूटी कास्ट क्या है जिसको हमने छोड़ा है It is based on the principle of the next best alternative मतलब क्या कि हमने चीनी खरीदी है लाकिन इसकी जगा पर हम सावर भी खरीद सकते थे हम बिस्किट्स भी खरीद सकते थे हम लेज भी खरीद सकते थे लाकिन इनी तो खरीदी जो छोड़े हैं उनमें बेस्ट कौन सा था ज्यादा अच्छा हमें फैदा कौन दे सकता था तो हमने जो चीज खरीजी है उसके बदले में हो सकता है, जरूर नहीं कि हमने एक चीज छोड़ी हो, कई छोड़ी होंगी, लाकिन जो हमें सबसे बेस्ट होगी न, अपर जूठी कास उसको कहेंगे, इसमें एक्जेम्पल क्या देता है, Suppose we have 10 pieces of work to do, हमारे पास 10 मुख्लिफ काम हैं जो हम कर सकते हैं, हमने क्या किया, हमने पहला पहला काम की है, we left remaining 9, हमने 9 काम बात चोड़ जियें, कि हमने यह नहीं करने हैं, among 9, 6th was best of them, कि जो 9 हमने काम चोड़े हैं न, उनमें 6 ऐसा था, 6th छटा, जो सबसे best था, करने के काबल था, जो काम हमने किया है, उसके बदले में, अपरिजूटी कास्ट वो है, जो बत्या में से सबसे best था, इसके बात क्या है, पॉस्ट पेड, यह फुस्ट में डेपिलेशन बनाई है, जस्ट पंसर्ट देने के लिए, कास्ट पेड, बैनिफिट लॉस्ट अमंग मैनी, बैनाट अवेलेंग थी अपर्चुनिटी त्यू तू अवेलेंग अधर उपर्चुनिटी, मतलब क्या, कि हमने एक चीज़ को है, लाकिन उस चीज़ को हासल करने के लिए हमने किसी चीज़ को छोड़ा है, तो हमने जिसको छोड़ा है, उससे फैदा नहीं उठा सके ना, मतलब यह हमें एक किसाम का हमारे लिए कास्ट बन गी है, हमने एक किसाम का एक नुक्सान उठाया है, कि हमने एक चीज़ को हासल उनको इस्तमाल ना करना करने मौका गमाया है कि कि उनको चोड़ा है उन मेंगा सबसे बस था अब यहां पर आगए इसकी डिटेशर बता है शोटोड हो यहां फार एजिएट्स साफ एकानुट , ठीसफिकराता उन Mems नाट कंजिमेंग और पाइंग गुट ए एंड कंजिमें गुट भी मतलब कि एक बंदा है उसके पास 10 रुपए है अब 10 रुपए से वो एक केक भी ले सकता था और बिस्किट भी ले सकता था अब उसने समझा कि मुझे यहां पर गुट ए सब्सक्राइब के केक लेना वो इसकी अपर्शूनिटी कास्ट रिक उसके बाद फर्म है फर्म का क्या मुक्सद होता है पैसे कमाना रेविन्यू कमाना रेविन्यू लॉस्ट बैनार्ट प्रूडूसिंग और सेलें गुट ए अब एक दुकान है जो केक भी जिसने प्रूडूसिट किया है बेचने के कमा घिया और स्कूर समझ लेंके उसने पैसा कमाया केक बना कर कर वोगो सकता बिस्कट बनाकर भी पैसे कमाती तो अब अब भूड़ूस बनाकर वह पैसा कमाती ल落किन लॉक्न न कमा सकी वह क्या हुआ इस केक से कमा имеет पैसे अपर चुनी कास्त करें आपके बार क्या है यह सहुलियाद है अब वसके सहुलियाद करती है अब भार्यवर्व संब्स समझ लेंके 300 अरब जा वसके 500 मोंटर से वरी गोटर बनाए यह बना से उसने पैसे कमाना था है और वहान हमातु मोटरवे की देकर पैसा कमारा है कि वह सकता था औरिजलेंड ट्रेंड यए से कमाई ँब पैसे किया औरिप solitary left उसमें इंपोर्टर उसमें इंपोर्टर की satisfaction डा Hermann आधिकर इंपोर्टर होते हैं जो भाुआ से जीf नि कर आते हैं सब्स्क्राइअ कि होतने कंजूमर की नेचर में इसे जिते हैं कि उनका मुक्सेट ऐप कि बाहर से जीजर लेकर आए लूठर क करना था तो तो कि बहुता है नगैं धो प्रवायर के पॉइन्टी का उसके इस से हुए उसकी अपूर्टर कहा एक उसके चीजए फ़ार लिजभार पर गौर को परिवयर कुसे हैं यही का टीर deja क्री दिस इसके बाद प्रोडक्ट बाहर बेज प्रोडक्ट को उन्हें पैसे कमाना था उस पैसे की जिस पैसे को उन्होंने एक प्रोडक्ट बेज कर कमा तो इस तरह से यह अपर यूटी कास थी हर एजनेंट आफ एकॉनमी या पार्टिसमेंट्स के या क्रेक्टर के पॉइंट अब उसके बाद अपने ये प्रोडेक्शन पॉस्मिल्टी प्रेंट्टियर आ रहा है तो इसको तोड़ा आगे देखते हैंगे मेरे खयाल में इसको आज हमें यही पर एंड का देना चाहिए ताके यह अग्ले कि विडियो के लिए यहीं पर एंड करते हैं और यहां पर में आपने इस सारे इसंदेज लिया है तो इंशाला जो नेक्स्ट वीडियो के हम बनाते हैं उसमें मजीद आके वाले एक इसके साथ सब्सक्राइब आपने लेक्चर देखकर इसका फीडबैक जरूर देना है ताके आपके जो क्यूरीज उनको सौल भी किया जाए और आपको जो फीडबैक हो वो भी मेरे लिए बह फाइदा होना तो इस तरह से होफुल ही आपको आज की कंसेप्ट की समझ आई होगी तो इसके साथ ही हम आज की लेक्टर के ही प्रेंड करते हैं तो अलाहाफेस